Standardize the given NaOH solution volumetrically. हमारे पास NaOH solution है जिसकी मोलैरिटी हमारे पास अननोन है, ठीक है। यहाँ पर हम लिख देते हैं हमारे पास इसकी मोलैरिटी अननोन है, सही है। और इसको हम क्या करेंगे, स्टैंडर्डाइज करेंगे, यानी कि हमने इसकी मोलैरिटी को जानना है, मालूम करेंगे किस तरह से जी। एक एसिड लेंगे जिसकी मोलैरिटी हमें मालूम होगी और टाइट्रेशन के थ्रू हम इस NaOH solution की मोलैरिटी को फाइंड आउट कर लेंगे। तो इसको हम कहते हैं जी स्टैंडर्डाइजेशन या स्टैंडर्डाइज हम कर रहे हैं किसको, NaOH के सोल्यूशन को। इसका हमारे पास प्रिंसिपल क्या है जी, हमारे पास बेसिकली ये एसिड बेस टाइट्रेशन है, ठीक है, जिसमें हम ऑक्सैलिक एसिड को जो है प्राइमरी स्टैंडर्ड के तौर पे यूज कर रहे हैं। प्राइमरी स्टैंडर्ड हमारे पास क्या होता है जी, जिसकी हमें मोलैरिटी नोन होती है और वो हंड्रेड परसेंट प्योर होता है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, आ, हमारे पास ऑक्सैलिक एसिड और NaOH दोनों मिलके न्यूट्रलाइजेशन का रिएक्शन करेंगे, तो ये हमारे पास प्रिंसिपल है। नेक्स्ट हम बात करें स्टैंडर्ड सोल्यूशन की, तो point zero five molar oxalic acid यहाँ पर हम यूज कर रहे हैं। इसकी मोलैरिटी हमें नोन है, इसलिए हमने इसको कहा है ये हमारे पास स्टैंडर्ड सोल्यूशन है और इसको हम हमेशा ब्यूरेट में लेंगे। अब हम जो एसिड बेस्ड टाइट्रेशन कर रहे हैं इसमें हमारे पास जो है इंडिकेटर भी यूज होता है। तो, तो इंडिकेटर हमारे पास क्या आ जाता है जी, हमारे पास इंडिकेटर होता है फिनोफ्थलीन, ठीक है। ये हमारे पास कलरलेस होता है जब हमारे पास क्या हो जी, एसिडिक सोल्यूशन हो, तो हम कह सकते हैं कि एसिड के अंदर ये हमारे पास कलरलेस अपने आप को शो करेगा, जबकि बेसिक अगर हमारे पास सोल्यूशन होगा तो इसमें इसका कलर जो है वो क्या हो जाएगा, पिंक। टाइट्रेशन का एसिड को ब्यूरेट में और बेस हम कोनिकल फ्लास्क में लेंगे और हम इन दोनों की जब टाइट्रेशन करेंगे तो हमारे पास एंड पॉइंट क्या आ जाएगा जी, लाइट पिंक कलर हो जाएगा सोल्यूशन का, जो कि हमने कोनिकल फ्लास्क में लिया होगा। अब हम क्या करते हैं, हम इसकी इक्वेशन भी देख लेते हैं ओवरऑल कि हमारे पास ऑक्सैलिक एसिड है, यहाँ पर हमने उसका फॉर्मूला लिखा है, ठीक है। One mole of oxalic acid जो है वो टू मोल ऑफ NaOH से रिएक्ट करेगा। हमारे पास क्या बना रहा है जी, सोडियम ऑक्सलेट बना रहा है। प्रोसीजर में हम क्या करेंगे जी, हम ऑक्सैलिक एसिड का जो है पॉइंट जीरो फाइव मोलर सोल्यूशन जो है वो बना लेंगे और ब्यूरेट में हम जो है वो डाल देंगे, ठीक है। ब्यूरेट को हमने ज़ीरो तक यहाँ पर फिल कर लेना है। यहाँ पर हमें ज़ीरो मार्क नजर आ रहा है और इसमें हम लिक्विड जब डालते हैं, ठीक है, हम सोल्यूशन जब यहाँ पर इसके अंदर ब्यूरेट के अंदर फिल करते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसका लोअर मेनिस्कस जो है वो टच करना चाहिए इस ज़ीरो मार्क के साथ, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं कि इसको हमने up to the mark fill कर दिया है, ब्यूरेट को हम यहाँ पर up to the mark fill कर लेते हैं। और उसके बाद ये जो हमें कोनिकल फ्लास्क नजर आ रही है इसमें हम 10 M L of unknown molarity NaOH solution इसमें डाल लेंगे, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, हम लेंगे फिनोफ्थलीन इंडिकेटर, ठीक है, और उसके बाद जो है उसके हम टू या थ्री ड्रॉप्स जो हैं अपने NaOH के सोल्यूशन में यहाँ पर डाल देंगे और हम देखेंगे कि ब्राइट पिंक कलर यानी कि डार्क पिंक कलर इसका जो है हम हमें नजर आएगा।
अब हम देख रहे हैं ये जो हमारे पास ब्राइट इसका पिंक कलर है हमें यहाँ पर नजर आ रहा है, सही है। और इसके बाद हम क्या कर सकते हैं जी, इसको अगर हम यहाँ पर स्टैंड के ऊपर रखेंगे इस टाइल या पेपर के बगैर तो इसका कलर हमें इतने अच्छे तरीके से नजर नहीं आएगा। हम क्या करेंगे, इसके नीचे हम वाइट टाइल या फिर वाइट पेपर रखेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, ड्रॉप वाइज हम ऑक्सैलिक एसिड इसमें डालते चले जाएंगे, यहाँ तक कि हमारे पास ये जो ब्राइट पिंक कलर है ये लाइट पिंक में चेंज हो जाएगा। एंड पॉइंट हमारे पास बिल्कुल लाइट पिंक आ जाएगा जी। हम देख रहे हैं यहाँ पर हमारे पास बिल्कुल इसका जो है कलर, अ, लाइट होता चला जा रहा है और हम देख रहे हैं कि ये बिल्कुल लाइट हो गया। तो यहाँ पर हमारे पास एंड पॉइंट जो है वो अटेन हो जाता है, यानी कि जो हमें चाहिए था लाइट पिंक कलर वो यहाँ पर हमें सोल्यूशन का मिल जाता है। प्रोसीजर में हमने देख लिया कि हमने light pink colour end point जो है वो अटेन कर लिया है, यानी कि हमारे पास न्यूट्रलाइजेशन हो चुकी है। टाइट्रेशन जो हमने करनी थी, एंड पॉइंट जो अटेन करना था वो हमने हासिल कर लिया है। इसी तरह से हम क्या करेंगे जी, ऑब्जर्वेशन और कैलकुलेशंस कर लेंगे और इसके लिए हम एक टेबल ड्रॉ कर लेते हैं। हमारे पास जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन था ऑक्सैलिक एसिड का वो हमने किस में लिया था जी, ब्यूरेट में हमेशा हमने ले लेते हैं जो हमारे पास स्टैंडर्ड सोल्यूशन होता है, और जो अननोन मोलैरिटी का हमारे पास सोल्यूशन था यानी कि NaOH का, जिसकी हमने मोलैरिटी फाइंड आउट करनी है और उसको स्टैंडर्डाइज करना है, उसको हम क्या करते हैं जी, कोनिकल फ्लास्क में लेकर और ऑक्सैलिक एसिड के अगेंस्ट हम क्या करते हैं, टाइट्रेट करते हैं। अब हम इनिशियल रीडिंग अगर देखते हैं जो हमारे पास ब्यूरेट के, अ, ऊपर नजर आ रही थी तो वो हमारे पास थी जीरो। उसके बाद फाइनल रीडिंग हमारे पास क्या आ जाती है जी, हम कहते हैं कि इलेवन हमारे पास एम एल जो है वो यूटिलाइज होता है एसिड का, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, फाइनल रीडिंग में से इनिशियल वाली माइनस करेंगे तो हमारे पास वॉल्यूम ऑफ एसिड जो कि यूज हुआ है न्यूट्रलाइज करने के लिए बेस को वो कितना हुआ है जी, इलेवन एम एल, ठीक है। तो ये हमारे पास नंबर वन, यानी कि एक दफा हम इस तरह से क्या करेंगे, टाइट्रेट करेंगे। उसके बाद दोबारा से हम कॉनिकल फ्लास्क में, अ, अननोन मोलैरिटी का NaOH solution लेंगे और सेकंड रीडिंग को हम फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, इलेवन से ही अगेन स्टार्ट करेंगे जो हमारे पास, अ, ब्यूरेट में मौजूद, अ, ऑक्सैलिक एसिड था उससे, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनल रीडिंग हमारे पास क्या आ जाएगी जी, ट्वेंटी टू एम एल, यहाँ पर हम लिखते हैं। तो इस तरह से ट्वेंटी टू में से इलेवन एम एल हम इनिशियल रीडिंग को जब माइनस करेंगे तो अगेन हमारे पास वॉल्यूम ऑफ एसिड यूज यानी कि न्यूट्रलाइजेशन के लिए जो हमारे पास इस्तेमाल हुआ है वो इलेवन एम एल है। अगेन थर्ड हमारे पास जब रीडिंग आएगी तो ट्वेंटी टू एम एल से स्टार्ट होगा और थर्टी थ्री एम एल तक उसकी फाइनल रीडिंग आएगी। अगेन हमारे पास वॉल्यूम ऑफ एसिड जो यूज हुआ है वो इलेवन एम एल है। अब हम इन तीनों का जब मीन लेते हैं तो हमारे पास जो mean volume of acid use होगा वो भी इलेवन हमारे पास एम एल हो जाएगा।
तो ये हमारे पास क्या है जी, एसिड का वॉल्यूम हमारे पास यहाँ पर मालूम हो गया कि 11 एम एल जो है हमारे पास इस्तेमाल हुआ है। इसके बाद हमारे पास जो मोलैरिटी ऑफ ऑक्सैलिक एसिड हम जो कहते हैं वो हमारे पास कितनी है जी, वो हमारे पास एम वन से उसको हमने यहाँ पर डिनोट किया हुआ है और पॉइंट जीरो फाइव मोलर है। मोलैरिटी ऑफ NaOH हमें अननोन है, इसलिए हम क्या लिखते हैं जी, उसके लिए एम टू यहाँ पर यूज करते हैं और क्वेश्चन मार्क डालते हैं, यहाँ पर हम ले आते हैं मोलैरिटी ऑफ NaOH solution हमारे पास मालूम नहीं है, ठीक है, तो इसको हम कर देते हैं क्वेश्चन मार्क। उसके बाद हमने वॉल्यूम ऑफ ऑक्सैलिक एसिड जो कि यहाँ से मालूम कर लिया है वो कितना है जी, उसको हम यहाँ पर लिख देते हैं। ये हमने लिख दिया 11 एम एल, जबकि वॉल्यूम ऑफ NaOH solution जो कि हमने कोनिकल फ्लास्क में लिया था वो हमारे पास कितना था जी, वो हमारे पास 10 एम एल था। नंबर ऑफ मोल्स की अगर बात करें तो हमारे पास आ, हमने केमिकल इक्वेशन में भी देखा था, number of moles oxalic acid के हमारे पास एन वन से हमने उसको डिनोट किया हुआ है वन है, और NaOH का जो नंबर ऑफ मोल्स हमारे पास आ रहे हैं वो जी टू है। इसको हम यहाँ पर इक्वेशन से भी देख सकते हैं कि यहाँ पर केमिकल इक्वेशन में हम देख रहे हैं ऑक्सैलिक एसिड का वन मोल रिएक्ट कर रहा है टू मोल ऑफ NaOH के साथ, इसलिए हमने एन वन और एन टू को रिस्पेक्टिवली वन और टू ले लिया है। इसके बाद हमारे पास मोलैरिटी इक्वेशन है जिसमें M one V one over N one acid का हम यहाँ पर पुट करते हैं, उसके इक्वालिटी में यहाँ पर इक्वल के साइन के बाद हम बेस का जो है M two V two over N two को यहाँ पर पुट कर लेंगे। तो हम ऐसा करते हैं कि इनकी वैल्यूज ले आते हैं। हमारे पास ऑक्सैलिक एसिड जो कि हमने एसिड के तौर पे यूज किया था उसकी मोलैरिटी हमारे पास क्या थी, यानी कि एम वन क्या थी जी, यहाँ पर हम देख रहे हैं पॉइंट जीरो फाइव मोलर, तो यहाँ पर हमने ये पुट कर दिया। वॉल्यूम उसका कितना यूटिलाइज हुआ था जो कि mean volume of acid used हमने यहाँ से निकाला था, ठीक है, वो हमारे पास था 11 एम एल और नंबर ऑफ मोल्स इसके हमारे पास वन थे। उसके बाद बेस की बात करते हैं, हमारे पास क्या आ जाएगा, एम टू जो है वो हमारे पास अननोन है, हमने मोलैरिटी उसकी फाइंड आउट करनी है क्योंकि हम उसको स्टैंडर्डाइज करना चाह रहे हैं, हम उसकी बेसिकली स्ट्रेंथ को फाइंड करना चाह रहे हैं, मोलैरिटी को फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, इसलिए ये हमारे पास M two as it is होगा। यहाँ पर कोनिकल फ्लास्क में जो हमने वॉल्यूम ऑफ NaOH solution लिया था V2 वो हमारे पास 10 था, उसके बाद उसके नंबर ऑफ मोल्स हमारे पास 2 थे, ठीक है। इसको जब हम रीअरेंज करेंगे तो ये 2 हमारे पास इस तरफ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और हमारे पास two into point zero five into eleven divide by one into ten आ जाएगा। और इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास मोलैरिटी जो आ जाएगी NaOH की वो हमारे पास आ जाएगी पॉइंट वन वन मोलर, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास जो अननोन सोल्यूशन था, अननोन मोलैरिटी का NaOH का सोल्यूशन था, उसकी मोलैरिटी हमारे पास यहाँ पर पता चल जाएगी। और यही हमारे पास रिजल्ट है कि NaOH का जो हमने सोल्यूशन लिया था जिसकी मोलैरिटी हमें अननोन थी, अब हमने उसको फाइंड आउट कर लिया है। मोलैरिटी ऑफ NaOH solution हमारे पास फाइंड हो गई है जी पॉइंट वन वन मोलर। तो इस तरह से हमने देखा कि हमारे पास जो है स्टैंडर्डाइजेशन किस तरह से होती है और हमने स्टैंडर्डाइज किया है गिवन सोल्यूशन ऑफ NaOH और किस तरीके से जी वॉल्यूमेट्रिक।